हेलो दोस्तों, फिर एक बार आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज चेन्नई के पी चिदम्बरम स्टेडियम में चेन्नई और पंजाब के बीच मैच खेला जा रहा है। हम आपको इस मैच का आंखों देखा हाल सुनाए। आप सभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धोनी और धवन दोनों मैदान में टॉस करने आए। चेन्नई के कैप्टन धोनी ने टॉस जीता और पहले बैटिंग करने का फैसला लिया। चेन्नई ने गायकवाड़ और कॉनवे को सलामी बल्लेबाज के रूप में मैदान में भेजा। गायकवाड़ और कॉनवे ने अपनी टीम को अच्छा स्टार्ट दिया। दोनों ने मिलकर 50 रन की पार्टनरशिप की। जब चेन्नई का स्कोर 86 रन था, तब सिकंदर रजा ने पंजाब को पहली सफलता दिलाई। गायकवाड़ 37 रन बनाकर आउट हो गए। दुबे ने गायकवाड़ की जगह ली। चेन्नई ने 100 रन पार किया। दुबे 28 रन पर थे अर्शदीप को अपना विकेट दिया। मोइन अली ने 10 रन और जडेजा ने 12 रन बनाए। धोनी ने चार बॉल में दो छक्के की सहायता से 13 रन बनाए। कॉनवे बावन रन बॉल पर 92 रन बनाकर नॉट आउट रहे। कॉनवे ने 16 चौके और एक छक्का भी लगाया। 20 ओवर की समाप्ति तक चेन्नई ने चार विकेट के नुकसान पर 10 रन की एवरेज से 200 रन बनाए। चेन्नई ने 201 रन का टारगेट पंजाब को दिया। पंजाब ने 201 रन का पीछा करने के लिए भी सिंह और धवन को मैदान में उतारा। लक्ष्यांक बड़ा था, इसलिए सिंह और धवन संभल कर खेल रहे थे और रन रेट भी मेंटेन कर रहे थे। धवन ने 28 रन बनाए। धवन को देश पांडे ने आउट किया। पंजाब की पहली विकेट 50 रन पर गिरी। दोनों ओपनरों के बीच 50 रन की पार्टनरशिप 26 बॉल पर बनी। धवन की जगह टाइड ने ली, मगर टाइड ने 17 बॉल पर 13 रन सिर्फ बनाए, जो जडेजा का शिकार बने। सिंह भी टाइड की तरह जडेजा का शिकार बने। लिविंगस्टोन और करण ने मिलकर पंजाब का स्कोर 100 रन बनाया। लिविंगस्टोन और करण के बीच 50 रन की पार्टनरशिप हुई। दोनों ने मिलकर पंजाब को 150 रन पार करने में मदद की। जब पंजाब का स्कोर एक सौ इक्यावन रन पर पहुंचा तो लिविंगस्टोन की चौथी विकेट गिरी, जो देश पांडे ने लिया। करण उनतीस रन और जितेश शर्मा ने 21 रन बनाए। पंजाब का स्कोर 18.4 ओवर में एक सौ छियासी रन था और छह विकेट गिर चुकी थी। अब पंजाब को आठ बॉल पर 15 रन बनाने थे। 19 ओवर पूरी हुई तो पंजाब ने 192 रन बनाए। अब अंतिम छह बॉल पर पंजाब को जीतने के लिए 9 रन की जरूरत थी। पंजाब के सिकंदर रजा और शाहरुख खान ने बिना पिछड़े 201 रन का जो टारगेट था वो अचीव कर लिया। चेन्नई के देशपांडे ने तीन और जडेजा ने दो विकेट लिए। पंजाब ने चेन्नई को आसानी से हराकर चार विकेट से मैच जीत लिया।